Good evening everybody. Last video में हम लोग चैप्टर वन का 1.3 का 1 और 2 किए थे। इस वीडियो में हम लोग 3 और 4 करेंगे इस सेम चैप्टर का, एक्सरसाइज 1.3 का। आइए आगे बढ़ते हैं चैप्टर की ओर। आज जो हम लोग कवर करने वाले हैं थर्ड और फोर्थ करेंगे। आइए थर्ड की ओर आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमारा कहता है क्या है, if 5 times of a positive number, right, एक पॉजिटिव होल नंबर है जिसका 5 टाइम्स जब करते हैं तो by 3 then less than 3 by twice of its square, उसका स्क्वायर से क्या होता है, वो 3 कम होता है। ये क्वेश्चन बोला है। आइए पहले हम लोग इक्वेशन फॉर्म करते हैं। हम पकड़ लेते हैं let the positive whole number be x, वो पॉजिटिव होल नंबर एक्स होता है। तो क्वेश्चन में क्या बोला है कि इसका फाइव एक्स, इसका फाइव एक्स जो होगा वो इसका स्क्वायर का ट्वाइस, स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, ट्वाइस करने के लिए 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, इससे ये कित-, क्या कम है, 3 कम है, राइट। तो अगर इसमें हम 3 ऐड कर देते हैं तो ये इक्वल हो जाएगा। इक्वेशन हमारा बन गया। अब इसको सॉल्व करके हम लोग को एक्स का वैल्यू निकालना है, वो नंबर पता करना है, whole number, positive whole number क्या है। आइए इसको सॉल्व करते हैं। ये सबको उस तरफ लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, two x square minus five x minus three equal to zero हो जाएगा, राइट। मिडिल टर्म फैक्टर करना है, हम लोग को पता है ए इंटू सी करेंगे 6 और इसका फैक्टर लेंगे और सारे फैक्टर को प्लस माइनस करके आपको 5 लाना होता है। तो हम देखें यहाँ पे 6 माइनस 1 कर देते हैं तो 5 हो जाता है और 6 इंटू 1 करने से भी 6 आ जाता है, करेक्ट। इसको आगे सॉल्व करते हैं, two x square minus six x minus minus plus हो जाएगा x minus three equal to zero, correct. अब इसको आगे करते हैं, आप देखिए क्या कॉमन ले सकते हैं इसमें से, आप टू एक्स कॉमन ले सकते हैं, यहाँ पे एक्स रह जाएगा, यहाँ पे माइनस थ्री रह जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या कॉमन आएगा, कुछ नहीं, तो 1 कॉमन लेंगे, x minus three equal to zero हो जाएगा, करेक्ट। ये आपका हो जाएगा एक्स माइनस थ्री और two x plus one equal to zero. X का जो वैल्यू मिलेगा आपको, एक मिलेगा 3 और दूसरा मिलेगा माइनस वन बाई टू। यहाँ से हम देख सकते हैं वो पॉजिटिव नंबर क्या है, वो 3 है। देखिए जस्टिफाई करके देखते हैं, तो 3 का 5 टाइम्स करते हैं वो 15 होता है और 3 का स्क्वायर करते हो आप 9 होता है। तो बोलता है इसका ट्वाइस, ट्वाइस मतलब इंटू टू, ये 15 ये 18 आपका। ये देखिए इससे 3 कम है ये, इसलिए हम लोग इसमें 3 ऐड किए थे। अब देखिए दोनों इक्वल हो गया, तो हमारा नंबर सही है, जस्टिफाई कर रहा है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, ठीक है। नेक्स्ट 4 नंबर जो क्वेश्चन कहता है आपका, ये कहता है the distance between two place is 200 kilometre. Place नहीं पता हमको, ए और बी पकड़ लेते हैं। ये दोनों का बीच का जो डिस्टेंस है वो 200 किलोमीटर है, correct. The time taken by a motor car, यहाँ पे एक मोटर कार है, राइट, मोटर कार से जो समय लगता है वन प्लेस से दूसरा प्लेस में जाने में, ए से बी जाने में, right, is less by two hours than the time taken by jeep car. Jeep car से जितना समय लगता है उससे टू आवर्स कम लगता है इसको। एक जीप कार है आपका, जीप कार को जितना टाइम लगता है ए से बी जाने में उससे टू आवर्स कम इसको लगता है मोटर कार को। If the speed of the motor car, इसका स्पीड दिया हुआ है आपका कितना है, five kilometre per hour, more than the speed of the jeep. Jeep से इसका स्पीड कितना है, फाइव किलोमीटर ज़्यादा है, राइट, प्लस फाइव किलोमीटर, इसका जो भी स्पीड होगा इससे ज़्यादा होगा। अब आइए हम लोग इक्वेशन फॉर्म करते हैं और सॉल्व करते हैं। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, एज्यूम कर लेते हैं, let the time taken by motor car, motor car से हम लोग पकड़ लेते हैं कि एक्स टाइम लगता है, ठीक है। Let the time taken by motor car be x. इससे अगर एक्स टाइम लगता है तो हम लोग इजीली अब टाइम दिया हुआ है हमारे पास और डिस्टेंस पता है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, हम लोग जानते हैं फॉर्मूला क्या है, distance equal to speed into time. तो यहाँ पे डिस्टेंस आपका 200 किलोमीटर है, एस आपको स्पीड नहीं पता है और टाइम आपका एक्स है, तो स्पीड इक्वल टू हम लोग बोल सकते हैं टू हंड्रेड बाई एक्स, ठीक है। नेक्स्ट, अगर वही हम जीप का जो यहाँ पे जीप का स्पीड अप क्या हो जाएगा वो निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, मोटर कार का यहाँ पे दिया हुआ है, हम लोग एज्यूम किए हैं उसको टाइम एक्स लगता है, तो जीप को कितना टाइम लगेगा, जीप कार को कितना समय लगेगा, दो घंटा ज़्यादा, क्योंकि क्वेश्चन में बोला है कि मोटर कार को दो घंटा कम लगता है, तो ऑब्वियसली अगर इसका स्पीड में टू, टू ऐड कर दें क्योंकि इसको दो घंटा ज़्यादा लग रहा है, करेक्ट। अब इसका हम लोग स्पीड निकाल लेते हैं, टाइम इसका लगा है एक्स प्लस टू, तो स्पीड इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बाई टाइम। डिस्टेंस दोनों के लिए सेम है, टू हंड्रेड है, इसका स्पीड क्या आ जाएगा, एक्स प्लस टू, करेक्ट। दोनों का आप देखिए स्पीड हमको मिल गया। क्वेश्चन में बोला है इसको, इसका जो स्पीड है वो इससे कितना ज़्यादा है, जीप कार से फाइव ज़्यादा है। आइए तो अब हम लोग अब इक्वेशन फॉर्म कर लेते हैं, मैं इसको मिटा दे रहा हूँ। अब हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा, हम लोग का जीप का जो लगा था वो लगा था आपका, मोटर का लगा था टू हंड्रेड बाई एक्स, जीप का लगा था two hundred by x plus two, correct, right. इतना लगा था इनको, इनका स्पीड था और इतना स्पीड इसका था। तो क्वेश्चन में बोला है ये जो इसका स्पीड है फाइव किलोमीटर ज़्यादा है किससे, जीप वाले से, तो इसमें से अगर फाइव हम माइनस कर दे तो दोनों इक्वल हो जाएगा। ये हमारा इक्वेशन फॉर्म हो गया। अब इसको हम लोग सॉल्व करके एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे। आइए सॉल्व करते हैं। तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका two hundred by x minus two hundred by x plus two. Five को उधर लेके जाएंगे प्लस हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करते हैं, एलसीएम लेंगे, एक्स प्लस टू आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा two hundred into x plus two, यहाँ minus two hundred into x कीजिएगा तो टू हंड्रेड एक्स होगा, इक्वल टू फाइव। आगे बढ़ते हैं, two hundred x plus four hundred हो जाएगा यहाँ पे टू हंड्रेड एक्स बाई ये कितना हो जाएगा x square plus two x equal to five. यहाँ पे देखिए जो कैंसिल होता है आप उसको कैंसिल कर दीजिए, two hundred x plus minus से कैंसिल हो जाएगा। अब आगे जो आपका और भी अगर फाइव से अगर इसको हम डिवाइड करें तो एट्टी आएगा, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये हो गया आपका eighty equal to x square plus two x. अब जो इक्वेशन आपका बन रहा है Quadratic Equation, वो हो जा रहा है आपका x square plus two x minus eighty equal to zero, correct. इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, एट्टी का फैक्टर निकालेंगे और उसको प्लस माइनस करके आपको क्या लाना रहेगा, टू लाना रहेगा, मिडिल टर्म फैक्टर का जो रूल है। तो क्या करोगे आप, कितना लिखोगे यहाँ पे, ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस कितना इसका फैक्टर आएगा, एट्टी का फैक्टर आप निकाल के देख लेना यहाँ पे, जो कि आपका लमसम आएगा, मैं यहाँ पे कर दे रहा हूँ, फोर्टी आएगा, ट्वेंटी, टेन, फाइव, राइट, ये आपका आएगा। तो टू कैसे आएगा, तो आप टेन माइनस एट करोगे तो फाइव टू जा टेन और यहाँ टू फोर जा एट कर दोगे तो आपका कितना आ जाएगा, टेन माइनस एट, आप देखो एट्टी भी होता है, टेन माइनस एट टू होता है, टेन इंटू एट एट्टी होता है, राइट, ये सही है हमारा एट्टी इक्वल टू ज़ीरो। ये हो जाएगा आपका x square plus ten x minus eight x minus eighty equal to zero. X common ले लो आप यहाँ से, एक्स प्लस टेन हो जाएगा, माइनस यहाँ पे आप एट कॉमन ले लो तो एक्स प्लस टेन हो जाएगा। यहाँ एक्स का जो वैल्यू आएगा आपका, एक आएगा एक्स प्लस टेन, दूसरा आएगा x minus eight equal to zero, तो x equal to minus ten and mine sorry plus eight. तो स्पीड हमेशा पॉजिटिव होता है। तो क्वेश्चन में पूछा है let us write the speed of the motor car, motor car का स्पीड कितना होगा। एट एक्स का वैल्यू निकला है, एक्स हम लोग किसका स्पीड पकड़े थे, मोटर कार का स्पीड पकड़े थे। मोटर कार का हम लोग एक्स टाइम पकड़े थे, राइट, टाइम आ गया आपका एट, तो स्पीड इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बाई टाइम। डिस्टेंस कितना था टू हंड्रेड बाई एट, कैंसिल करोगे आपका कितना आएगा ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे स्पीड आपका क्या आ गया मोटर कार का, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर। इसी तरह से बने रहिए, हम लोग सारा वीडियो कंप्लीट करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और बने रहिए। हम लोग चैप्टर बाय चैप्टर सारा सम्स कवर करेंगे। Thank you, thanks a lot for my watch, for watching my YouTube channel and please share, subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.